जय हिंद टू ऑल, वंस अगेन स्वागत है आप सभी लोगों का The Tutors Academy YouTube channel, जहां पर हम लोग आपके लिए NDA PreviousYearQuestions के सीरीज चला रहे हैं। एक एक क्वेश्चन के थ्रू आपको कंसेप्ट रिवाइज कराने की कोशिश की जा रही है। तो आज का क्वेश्चन एनडीए 2018 पेपर में आया हुआ है सेकंड में। इस क्वेश्चन में इसने कहा, अगर आपको थोड़ा सा प्रिंट क्लियर नहीं है तो मैं पढ़ देती हूँ। इन एन इनफाइनाइट जीपी, कोई एक इनफाइनाइट जीपी है जिसका फर्स्ट टर्म x है, a is equals to x, और जिसका सम 5 है, इनफाइनाइट थी तो s इनफाइनाइट 5 है, तो which one of the following is correct, x की वैल्यू पूछ रहा है। अब क्योंकि ये बात जीपी की है तो जीपी के इनफाइनाइट टर्म्स का sum a upon 1 minus r होता है। अगर इसी चीज को हम लोग यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो ध्यान से देखिएगा, a के प्लेस पर x अपॉन में 1 minus r is equals to 5, यहाँ से 1 minus r is equals to x upon 5 या r is equals to 1 minus x upon 5, ये हमारे पास r आया। लेकिन अपने को तो वैल्यू x की निकालनी है, तो जीपी जब पढ़ाई जाती है उसमें एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है, किसी भी इनफाइनाइट टर्म्स की जीपी का सम, इनफाइनाइट टर्म्स की जीपी का सम केवल और केवल तब ही पॉसिबल होता है जब उसका common ratio lesser equals to 1 होता है। अगर आपको ये बात नहीं पता तो अब नोट कर लीजिए, यही इसी सीरीज का फायदा है कि आप लोगों के जो ऐसे छोटे-छोटे कंसेप्ट मिस हो रहे हैं वो रिवाइज हो जाए। क्या यहाँ पर हम लोग इसको r lies between minus one to plus one लिखेंगे? अब r तो 1 माइनस एक्स अपॉन 5 है, लाइंग बिटवीन 1 माइनस 1, 1 दोनों तरफ डिफरेंस कर दीजिए तो आपके पास ये बन जाएगा इस तरह से। माइनस का साइन हटाना है, मल्टीप्लाई करेंगे, इनइक्वालिटी चेंज होगी, 0 इधर आ जाएगा, x अपॉन 5 ये प्लस टू, और अगर 5 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा 10, यानी x की वैल्यू कहाँ से कहाँ के बीच में लाई करेगी, 0 से 10 के बीच में। कहाँ से कहाँ लाई करेगी, 0 से 10। सो उम्मीद करते हैं जिस पर्पस से ये सीरीज हमने बनाई है आप लोगों के लिए कि छोटे-छोटे कंसेप्ट भी मिस ना हो, फटाफट रिवाइज हो जाए, लॉन्ग टाइम तक रिवाइज रहें इनके थ्रू। उम्मीद करते हैं वो पूरा हो रहा होगा आपका पर्पस। तो अगर आपको ये क्वेश्चन क्लियर है, इसमें यूज होने वाला कंसेप्ट क्लियर है, वीडियो को लाइक जरूर करिए और इसी तरह के नेक्स्ट क्वेश्चन के सॉल्यूशंस के लिए बने रहिए मेरे साथ The Tutors Academy पर। सो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन के सॉल्यूशन में, तब तक के लिए जय हिंद।